नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube channel Apprenticeship India Adda में। दोस्तों, एक न्यू Recruitment की नोटिफिकेशन आउट कर दिया गया है Airport Authority of India की तरफ से। इसमें ITI, degree, diploma candidate form apply कर सकते हैं। इसके बारे में डिटेल वाइज नोटिफिकेशन देखने वाले हैं। इसमें eligibility criteria, application process, selection process क्या क्या रखा गया। गाइस गाइस अगर आप अभी तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देख रहे हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। दोस्तों दोस्तों फाइनली हम आ गए हैं Airport Authority of India की Official Website पर। आप जैसे इस वेबसाइट पे आएंगे तो आपको यहीं पर ही नोटिफिकेशन पब्लिश किया गया है। तो यहाँ पर देख सकते हैं जो Airport Authority of India एक मिनी रत्न कंपनी है जो टोटली लीड करती है मिनिस्ट्री ऑफ एयरपोर्ट अथॉरिटी से, और ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अधीन है। इसके बारे में पूरा डिटेल वाइज नोटिफिकेशन देखने वाले हैं। इसमें क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखा गया है, कौन कौन से कैंडिडेट फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पर मैंने नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लिया है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये नोटिफिकेशन है जो लेटेस्ट नोटिफिकेशन है। इसके पहले ये जो ये जो नोटिफिकेशन है वो EASTERN REGION से निकाले गया। इसके पहले एक और वैकेंसी एयरपोर्ट अथॉरिटी की तरफ से निकाला गया था जो साउथ नॉर्थन रीजन से निकाला गया था। अब ये जो नोटिफिकेशन निकाला गया है आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये EASTERN REGION से है। यहाँ पर कोलकाता एयरपोर्ट अथॉरिटी से निकाला गया है। यहाँ पर देख सकते हैं Airport Authority of India भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण, यहाँ पर देख सकते हैं। ये टोटली लीड करती है मिनिस्ट्री ऑफ एयरपोर्ट से अथॉरिटी से। आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पर जैसे नीचे देखेंगे तो यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट दिया है, अप्रेंटिस ग्रेजुएट Diploma ITI के लिए निकाला गया है। और यहाँ पर ये नीचे जो Apprenticeship होने वाला है जो आपका उन्नीस सौ इकसठ एक्ट के तहत होने वाला है, और ये बे बाईस तेईस सेशन के लिए निकाला गया, दो हज़ार बाईस तेईस सेशन के लिए निकाला गया है। ये यहाँ पर मेंशन किया गया है। ये जो Airport Authority of India ये के जो सभी ब्रांचेस होते हैं वहाँ पर आपकी पोस्टिंग होगी, वो भी आपके जो EASTERN REGION से इनके होते हैं। यहाँ पर ये सब चीज़ें बताई गई हैं। और ये पूरी जो यहाँ पर नीचे और स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर उन्होंने बताया है कि ट्रेड वाइज क्या डिटेल यहाँ पर मेंशन किया गया, हर ट्रेड का कितना सीट है। तो यहाँ पर देखेंगे तो पहले यहाँ पर इन्होंने Diploma ग्रेजुएट वालों के लिए बताया है कि सिविल ग्रेजुएट जो हैं उनके लिए छः सीट निकाली गई है, और जो इलेक्ट्रिकल हैं उनके लिए सेवन सीट निकाली गई है। ग्रेजुएट हैं इलेक्ट्रॉनिक्स ग्रेजुएट वाले को सत्रह सीट निकाली गई है।
तेरह सीट। उसके बाद कंप्यूटर साइंस इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए यहाँ पर निकाला गया है तीन सीट और मैकेनिकल ऑटो के लिए ग्रेजुएट के लिए यहाँ पर एक सीट निकाले। टोटली यहाँ पर जो आपके अप्रेंटिस ट्रेनिंग सभी का होने वाला वो एक साल का होने वाला यहाँ पर मेंशन किया गया है। ये चीज़ें आप यहाँ पर देख लीजिएगा। इसके बाद आप नीचे और नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर सिविल Diploma वालों के लिए यहाँ पर मेंशन किया गया है। दस पोस्ट की रिक्वायरमेंट है। इलेक्ट्रिकल वालों के Diploma दस पोस्ट, इलेक्ट्रॉनिक्स Diploma दस पोस्ट, पंद्रह, पच्चीस पोस्ट और computer science information technology diploma के लिए दस पोस्ट निकाला गया है। और यहाँ पर जो मैकेनिकल ऑटो मोबाइल Diploma है, पाँच पोस्ट है। और इसके बाद यहाँ पर नीचे मेंशन किया गया ITI वालों के लिए बताया गया। अब यहाँ पर बात करें तो ITI वालों के लिए कितना कौन कौन से ट्रेड वाले अप्लाई कर सकते हैं, तो यहाँ पर ITI ग्यारह नंबर ट्रेड में दिया है। Computer operator and programming assistant वाले अप्लाई कर सकते हैं, या तो आपके पास इलेक्ट्रिकल से है सर्टिफिकेट तो भी ITI किया है तो भी अप्लाई कर सकते हैं, या मैकेनिक से हैं या इलेक्ट्रॉनिक्स से हैं। यानी आप चार ट्रेडों में अगर इसमें किए हैं तो इनके लिए पैंतीस सीट निकाली गई, सभी के लिए Apprenticeship एक साल का होने वाला है। यहाँ पर स्टेपेंड की बात करें तो स्टेपेंड यहाँ पर मेंशन किया गया है, देख सकते हैं। यहाँ पर मेंशन किया गया है आपका स्टेपेंड जो यहाँ पर रखा है ग्रेजुएट के लिए पंद्रह हज़ार पर मंथ स्टेपेंड होगा और ये टेक्निकल Diploma Apprentice के लिए बारह हज़ार पर मंथ होगा। और यहाँ पर ये आपकी हेडक्वार्टर जो होने वाली है वो सा, साउथर्न EASTERN REGION में आपके पटना, भुवनेश्वर, रांची, जयपुर, गया, रायपुर, गया और पोर्ट भिल व्हीलर, ये सब जगह पर आपका जो यहाँ पर पोस्टिंग होगी यहाँ पर देख सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पर बात करें तो ये आपका जो ITI वालों हैं उनके लिए नौ हज़ार नौ हज़ार रुपया रखा गया है स्टेपेंड। और इसके बाद यहाँ पर लास्ट डेट जो बताया गया है वो यहाँ पर बारह चार दो हज़ार बाईस तक आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, ये चीज़ यहाँ पर मेंशन किया गया है। इसके बाद आपका जो Diploma होना चाहिए क्वालिफिकेशन एलिजिबिलिटी के लिए बताया गया है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। आपका Diploma होना चाहिए, रेगुलर बेस पे होना चाहिए, वो भी अप्रूव होना चाहिए और डिग्री भी आपका जो होना चाहिए वो भी फोर ईयर होना चाहिए, Diploma थ्री ईयर होना चाहिए और AICTE से आप जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से अप्रूव होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पर ITI वालों के लिए बात करें तो यहाँ पर ITI NCVT से होना चाहिए, वो भी AICTE से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से अप्रूव होना चाहिए। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं इन, इन्होंने जो बताया कि टर्म एंड कंडीशन रखा है वह आपकी अप्रेंटिस उन्नीस सौ इकसठ के तहत होगी और आपका जो EASTERN REGION होते हैं इनके Airport Authority अलग अलग एयरपोर्ट होते हैं वहाँ पर आपकी पोस्टिंग होगी तो आपको वहीं पर दिया जाएगा ये सब और चेंज करने का कोई ऑप्शन नहीं दिया जाएगा जब एक बार आप अगर अप्लाई कर दिए। यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बताया गया है, यही चीज़ें इन्होंने बताया कि आपका आपका जो ओनली आप इंडियन होना चाहिए और साउथर्न रीजन में अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर नेशनलिटी आपकी इंडियन होनी चाहिए। इसके बाद यहाँ पर डिग्री Diploma 20 या 20 के बाद, जैसे 21 हैं तो भी आप वैलिड हैं, 21 22 हैं या 20 हैं तो भी वैलिड हैं, ये चीज़ें मेंशन की गई हैं। इसके बाद यहाँ पर मिनिमम एज क्राइटेरिया जो रखा गया है वो मैक्सिमम एज क्राइटेरिया यहाँ पर रखा गया है वो 26 ईयर होना चाहिए और इकतीस आठ दो हज़ार बाईस को, और इसमें आपको एज रिलैक्सेशन भी देखने को मिलेगा। ये चीज़ें जो सेंट्रल गवर्नमेंट के रूल होते हैं उसके हिसाब से आपको यहाँ पर एज रिलैक्सेशन मिलेगा, थ्री ईयर फाइव ईयर वाला जो S C S T O B C के कैंडिडेट को मिलता है नॉन क्रीमी लेयर। और यहाँ पर जो Diploma कैंडिडेट है उनको जो बोर्ड या आर डी टी की वेबसाइट होती है वहाँ पर अप्लाई करना है। आर डी टी की जो बोर्ड की वेबसाइट है H M H R D वाला, उस पर आके आपको रजिस्ट्रेशन करना है। यहाँ पर डब्लू डब्लू डॉट जो M H R D A R D N A T S dot G O V dot in की Official Website है। इसके बाद Apprenticeship India dot G O V dot जो इन है वो वाला चाहे कहें चाहे ओ आर जी के एक ही वेबसाइट है, तो आप इस वेबसाइट पर भी जाके कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर सर्च करने का ऑप्शन मिलेगा, तो अगर आप बोर्ड वाले की वेबसाइट पर हैं तो ये वाला कोड यहाँ पर सर्च करना है इस्टेब्लिशमेंट के लिए। और आर डी जो आर डी ए टी की वेबसाइट है उस पर ये एन पी एस वाले में, तो आपको यहाँ पर अब ये वाला कोड डालकर सर्च करना है। तो आपको यहाँ पर बताया गया आपको टी ए डी ए आपको नहीं मिलेगा, ये सब चीज़ें मेंशन की गई हैं। और ये सभी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप वहाँ से जाके अप्लाई कर सकते हैं, नोटिफिकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं। फिर भी अगर आपको कोई भी क्वेरी चाहिए तो आप अगर Diploma है तो इस पर संपर्क कर सकते हैं, अगर ITI हैं तो आप इस पर संपर्क कर सकते हैं मेल आईडी पर। और फिर भी अगर आपको कोई भी डाउट है तो बेझिझक कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिएगा, टोटली आपके हेल्प और रिप्लाई की जाएगी। धन्यवाद। और यहाँ पर प्रोसेस भी दिया गया, आप इसको नोटिफिकेशन देखकर पढ़ सकते हैं। धन्यवाद। Keep in touch.